तो हेलो एबरीबन, आप सबीगा फिरसे एक नई benefiting स्वाग है तो रास की स्पीडमच अन्बॉकसिंग करने बाले यह जो आप फोन देख रों आपको यहां पर इसकी आनबोक्सिंग आपको कर दिखा लिए तो सबसे पहले पैकिंम भाई इसकी पहले इसको अलगी लेवल की आपको देख सबते हूँ यहां पर तो मैंने इसको सबसे पहले से पहले box से जैसे आप इसको box से बाहें निकाले के तो तो इसको साईड में रख लेते हैं इसके बाद जैसे आप इसे open करोगे, कुछ यहाँ पर आपको documentation मिल जाएगे, जिसको आप rate कर सकतो हो, realme की तरफ से, इसके बाद आपको मिलेगा, इसके अंदर एक आपको transparent case, quality, आपको coffee premium quality देखने को मिल जाती है, और यह case मिझे काफी अच्छा लगा, इसके बाद box को जैसे आप open करोगे, तो open करने बाद, हमारा मिलेगा, सबसे पहले phone रख हुआ, इसके अंदर, जो कि यहाँ पर आपको देख सकतो हो, यह भाई हमारे जब phone हो, और इसका जो look है, design है, color अब काफी, जबर जस्तो, और मिझे अच्छा लगा, मैंने यही purchase किया था, इसके बाद, जैसे आप open करोगे box को, तो इसके अंदर, आपको मिलते है एक charger, जो कि यहाँ पर आप देख रहो, यह आपको एक normal सा charger मिल जाता है, ज़्यादे है भी बगएर नहीं है, 10W का बैसे तो charger आता है, इसके साथ, कुछ इस तरीका है, तो यह आपको एक charger मिलते है, इसके साथ phone के, यहाँ पर आपको एक cable मिल जाता है, जो कि आपको USB 2 Type-C cable मिलते है, तो यह आपको cable की quality थोड़ी सी अच्छी आपको मिल जाती है, white color में आता है, यह आपको box से अंदर, यह कुछ content देखनी को मिल जाते है, बाकि इसको मैं हैंपर pack करके रख देता हूँ, side में को, यहाँ पर इसको रखते है side में, बाकि जो हमारा phone है, इसका जो look है, design है, वो आप यहाँ पर देखिए रो, और जो case हमें इसके साथ मिलते, जब आप इसको लगाऊगे, और लगाने के बाद आप इसको चलाऊगे, कुछ इस तरीके के आपको जो feel है, वो आपको देखनी को मिलेगा, और जो case की quality है, वो काफी लाजब आब है, इसमें आपको सारी चीज़ अरजस्टेबल मिल जाएंगे, जो है, प्रोलम नहीं रहेगी, तो case की quality मुझे काफी अच्छी लगी, case काफी जबर्जस्त है, इसके बाद आप back में देखोगे, आपको इसमें dual camera का setup मिलते है, इसमें main camera आपको 32 Mpc का back में देखने को मिल जाएगा, लेकिन पीछे आपको एक premium design मिलते है, और इहाँ पर एक इसमें यह है कि इसमें जो आपको double design मिलते है, camera में आप आप देखोगे, आपको glass type का मिलते है, जिसमें आपको finger नहीं लगेंगे, अगर आप camera को, आप case को लगा करके नहीं रखोगे, कबर लगा कर रखोगे तो इसमें finger बगारा नहीं चापेंगे, बट आप normally चलाओगे तो इसमें आपको finger बगारा जो है, प्रोलम्स आएगी, जैसे touch करोगे finger आपके लग जाएगे, बट back side में आपको finger है, वो भी नहीं लगेंगे, पीछे realme की branding मिल जाती है, जो आपको दिखारी देगी, side में से आप देखोगे, तो side mountain, fingerprint आपको नजर आजाएगा, जो कि इसमें side में मिलता है, नेचे की side में आप ये चीज़ देखोगे तो आपको एक speaker मिलता है, बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो, front की बात कर लेती हैं, तो front में पहले में phone को on कर लेता हूँ, और on करने के बात देखता हूँ कि इसमें आपको क्या के चीज़े मिल जाती हैं, डिस्पले के अंदर, और guys आप इसकी जो display आप ये देख रहो, जो कि काफी जाद है, यहाँ पर आपको light भी मिलेगी, इसी के साथ यहाँ पर आपको front camera बाप नज़े डालोगे तो 5 megapixel आपको front camera मिलेगा, जो कि यह आपको notch के अंदर देखने को मलता है, हाला कि आप punch hole camera चल रहे हैं, बट आपको ये notch में देखने को मलता है, यहाँ पर आपको देखो, ये 8000 रुपे की range में something phone आ रहे है, 7800 रुपे की range में phone मिल रहे है, तो इसके अंदर आपको processor मिलता है, Mediattac का UNOC का, आपको T612 का processor मिलता है, जो कि आपको 5-6000 रुपे की range वाले phone में भी देखने को अराम से मिल जाते है, बाकी look design आप देखी सकते हो, तो processor के मामले मैं आपको बता रहा हूँ, Android डिजन आपको 14 मिल जाते है, 5000 एमें इसकी बेंटर मिल जाती है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है बेंटर के मामले में, और मैं उसको बोलूँगा भी नहीं, लेकिन अब बात कहले थे कि camera में back में आपको 32 मिल रहा है, front आपको 5 में official camera मिल रहा है, कि इस तरीकी जो performance से आप इस वाले phone से निकाल सकते हो, तो सबसे पहले में अगर तो हैंपर आपको चलता हूँ, about मैंने gallery को open किया, तो इससे पहले में camera में दिखा दो हूँ आपको camera को open करके, तो camera के अंदर क्या-कया features आपको देशनी को मिल जाती है, जब camera आप open करोगे तो इसके अंदर आपको night mode का option मिल जाएगा, video का option मिल जाएगा, और video के frame rate की हैंपर हम जरूर बात करने वाले हैं, तो आप setting पर जैसी आओगे और setting पाने के बाद, यहाँ आपको frame rate आपको देशनी को मिल जाएगे, तो इन frame rate में आप video record कर सकते हो, 1080p में 30 apice का option मिलते है, 720p में 30 apice का option मिलते है, और आपको 480p के अंदर भी 30 apice का option देशनी को मिल जाते है, इन तीनो frame rate के आप अंदर बीड़ो कोई से में भी बना सकते हो, इसके बाद आपको मिलता है photo option, photo में आप जाओगे तो zoom करोगे, तो यहाँ पर आपको 10x तक का zoom ने जागा, बढ़ यह किसी काम का नहीं होने बाल है, इसमें आप जो है 1x से 2x तकी जो photo में आप जो है, zoom बगारा खींचोंगे तो photo आपकी सही आईगी, बाकि आपकी कोई भी काम की photo नहीं मिलेगी, camera normally मैं आपको sample दिखाऊंगा, portrait mode में आपको normally मिल जाते हैं, जिसको aperture बगारा share कर सकते हो, more बाले section जाने के बाद आपको इसमें ज़्यादा खास option नहीं मिलते हैं, बट slow motion को option आपके काम आने बाल है, इसके बाद चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने कुछ photo बगारा हैं आपको शूट करें, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके phone से ही मैंने कुछ samples बगारा भी लिए हैं, तो इसकी मैं brightness को थोड़े ज़्यादा कर लेता हूँ, जिससे आपको photo clearly दिखाए दे जाए, यह जो आप photo देखे रहे हैं, यह front camera से मैंने इसके photo shoot कराए, यह है बिना किसी portrait mode के details थोड़ी वो normal है, जो आपको देखनी हो मिली जाती है, portrait mode में भी ज़्यादा खास difference आपको देखनी हो नहीं मिलेगा, थोड़ी सी attractive लगती है, बट details बगएरा वो आपको नहीं मिलेगी, इसके बाद यहाँ पर यह मैंने back camera से photo shoot करा था, खुद ही मैंने back camera, फ्रंट back camera अपने हाँ से ही जो है photo shoot कर लिया था, यह बिना किसी portrait mode के था, details बगएरा देख सकतो, बट जाए चेहरे पर नज़र डालोगे तो यह थोड़ी सा details बगएरा, यो red tones बगएरा वो हाँ पर ज़्यादा दे जता है colors बगएरा, तो यह चीज़ आप देख लेना एक बार पहले, यह portrait mode में थोड़ी सी photo मैंने अपने setup ए खींची थी, यह पर थोड़ी सी photo attractive लगी थी portrait mode में setup की बज़े से, जो कि आप देखी रहो, इसके बाद मैंने back camera से photo shoot करा, जो कि 32 में अब असल का था, तो कुछ इस तरही जो photos बगएरा है वो आप यहाँ पर ले सकते हो, इसके बाद एक photo मैंने और शूट करी थी, जो कि यहाँ पर आप देख सो colors बगएरा को आपको दिखाने के लिए, कि किस तरह के साफ subject और फोकस करके कुछ इस तरही जो photos बगएरा वो आप निकाल सकते हो, तो camera के मामले में normal यह इतने चाथ खास difference आपको देखने को नहीं मिलेगा, जो आपको 5-6000 रुपिक range में मिल जाते है, बही सेम जो आपको इस वहले phone में भी देखने हो मलने वाल है, बाकी phone के जो price है और जो इसका variant है 4GB, 64GB, वो आपको कैसे लगा comment करके जरूर बताना, आपको एलिए सही है, या थोड़ा सा कम है variant, यह चीज आप मुझे जरूर बता देना, बाकी यह phone आपको कैसे लगा comment करके जरूर बताना, बेड़ो अच्छे लगे तो वीड़ो को like कर देना, चैनल पर नथो subscribe कर लेना, और आप कुछ भी चीज पूछने आते, एटू जाएट, फोन से related, तो आप मुझे comment कर देना, या मेरे आप Instagram जाकर करके, मुझे follow करके बहाँ पर message कर देना, आपको link जो है वीड़ो के description में मिल जाएगा, तो मिलते हैं आप से अगली वीड़ो में दोस्तों, तब के लिए जया हैं, बंदे मात्रम,